ओबध्या बहुष्वक्ता की पुस्तक अध्या एक ओबध्या का दर्शन हम लोगोंने यहवा की ओर से समाचार सुना है और एक तूत अन्ने जातियों में यह कहने को भेजा गया है कि उठो हम उससे लड़ने को उठे मैं तुम्हें जातियों में छोटा करता हूँ तू बहुत तुच्छ गिना जाएगा हे पहाडों की दरारों में बसने वाले हे उचे स्थान में रहने वाले तेरे अभिमान ने तुझे दोका दिया है तू तो मन में कहता है कि कौन मुझे भूमी पर उतार देगा परन तू चाहे तू उकाब की नाई उचा उड़ता हो बर की यही वानी है यदि चोर डाको रात को तेरे पास आता हाई तू कैसे मीटा दिया गया है तो क्या वे चुराय हुए धन से तुप्त होकर चले न जाते और यदि दाक के तोड़ने वाले तेरे पास आते तो क्या वे कहीं कहीं दाक न छोड़ जाते परन्तू एसाव का जो क उसका गुप्तधन कैसे पता लगाकर निकाला गया है, जितनोंने तुझसे वाचा बांधी थी, उन सभोंने सिवाने तक तुझको पहुचा दिया है, जो लोग तुझसे मेल रखते थे, वे तुझको धोका देकर तुझपर प्रबल हुए है, और जो तेरी रूटी खाते है, वे तेरे लिए फंदा लगाते है, उसमें कुछ समझ नहीं है, यहवा की यहवानी है कि क्या मैं उस समय एदों में से बुद्धिमानों को, और एसाव के पहाड में से चतुराई को नाश न करूँगा, और हे तेमान, तेरे शूरवीर का मन कच्चा हो जाएगा, और यह एस उस उपद्रों के कारण, जो तुने अपने भाई याकुप पर किया, तु लज्जा से ढपेंगा, और सदा के लिए नाश हो जाएगा, जिस दिन परदेश लोग उसकी धनसंपती छिन कर ले गए, और बिराने लोगों ने उसके फाटकों में सिगुसकर यरुशलेम पर चि उसके विपत्ति के दिन में उसकी ओर देखता रहता, और यहुदियों के नाश होने के दिन उनके उपर आरंद करता, और उनके संकट के दिन बड़ा बोल बोलता, तुझे उचितन था कि मेरी पजा की विपत्ति के दिन तु उसके फाटक से गुसता, और उसकी विपत्ति क उसकी दुर्दशा को देखता रहता और उसकी विपत्ति के दिन उसकी धनसंपत्ति पर हात लगाता और तिर मुहाने पर उसके भागने वालों को माल डालने के लिए खड़ा होता और उसके संक्रट के दिन उसके बचिहों को पकड़ा देता क्योंकि सारी अन्य जातियों पर यहवा के दिन का आना निकट है। जैसा तुने किया है, वैसा ही तुझ से भी किया जाएगा। तेरा व्यवहार लटकर तेरी ही सिर पर पड़ेगा। जिस प्रकार तुने मेरे पवित्र परवत पर पिया, उसी प्रकार से सारी अन्यजातिया लगातार पीती रहेगी। बरन वे सुकर सुकर कर पियेगी और ऐसी हो जाएगी मानव कभी हुई ही नहीं। उस समय सियोन परवत पर बचे हुए लोग रहेंगे और वह पवित्र स्थान ठहरेगा। और याकुप का घराना अपने निजभागों का अधिकारी होगा। और याकुप का घराना आग और यु और एसाव के घराने का कोई न बचेगा। क्योंकि यहुआ ही ने ऐसा कहा है। और दखिन देश के लोग एसाव के पहाड के अधिकारी हो जाएगे। और नीचे के देश के लोग पलिश्टियों के अधिकारी होगे। और यहुदी, एप्रेम और साम्रिया के देहात को अनानियों के बीच सारपत तक रहते हैं और यरिश्ली मियों में से जो लोग बंधुआए में जाकर सपाराद में रहते हैं, वह सब दखिन देश के नगरों के अधिकारी हो जाएगे। और उध्धार करने वाले एसाव के पहाड का न्याय करने के लिए सियोन परवत पर च के जाएगे।